कई जीत बाकी है, कई हार बाकी है, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है, सुधिर कुमार जी पक्ति लिखते हैं, पुना फिर से, कई जीत बाकी है, कई हार बाकी है, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है, यहां से चले हैं नई मंजिले की तरफ, यहां से चले हैं नई मंजिले क कि तरफ कि यह तो एक पंड़ना है यह तो एक पंड़ना है अभी पूरी कित हर बाकी है कि अभी हम लोग इस पड़ाओं में खिस फश्रुगाती दौर है अभी हम लोग तयारी कर रहे हैं अभी पूरी जिन्दगी तयारी जो आज कर रहे हैं इसकी पूरी जिन्दगी में इसका रिजल्ट मिलने वाला है आखिरकार मैंने इस उम्र में क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है अभी हम लोग एक धीरे धीरे इस पढ़ाव के तरह पढ करेगा साथियों आज स्टार्ट करते हैं इन्हीं सब चीजों को देखते हुए और हमने आपको बताया था जैसा कि हमारे पूरे कंप्लिट हो जाएंगे वाच टाइम और सब्सक्राइबर ही इतना मैंने सोचा था वहां से कंप्लिट होने के बस्चाद में कुछ सलेबस को अनौंसमेंट किये थे और उसी की डिसकर्स में आज हम लोग जी विग्यान को स्टार्ट कर चुके हैं जी विग्यान हम लोग पहले इसका क्या क्या सलेबस है क्या क्या इसकी पढ़ना है इसके बारे में डिसकास कर लेंगे पढ़ना तो आसान बढ़ जाएगा तो पहले सलेबस तो जान लेना बहतर जरूरी है यह सěले बस हम लोग पहले डिस्कास करेंगे इसके परिचा अखिकाल जी विग्यान का परिचे क्या है कैसे द्पत्थी हो है कि पीदा कौन है तुमाम प्रकाट के चीज़े का परिचा पूछले प्रिचा या जाता है तो और इस जी विग्यान की साखा में जी विज्यान में कुछ प्रमुक्र साखा है, उस साखा को हम लोग देखेंगे कि जी विज्यान में कौन-कौन से साखा है, जैसे कि पोमोलाजी क्या है, डंड्रोलाजी क्या है, ठीक न, इस सब चीजों के बारे में हम लोग अध्यन करेंगे, और फिर आगे हम लोगों का चे भी लेख्षर आपको समझेगा कि पढ़ाई तो एक तरस्ती आपका मारग दरस्तंच हो चुका है प्रिफेरेंट क्या है प्लांट सेल में और इनिमल सेल में इसमें तमाम प्रकार्ट चीजें डिन्न ने भी सिंदेख लेंगे केंद्र भी देख लेंगे नुपलियस तुरा में चाल लिए और लोगर तकितनेश्य अधिय। एक सेक्वेंस के और एक डाइग्र्न करेंने हैं जयर विन में भावन आती है जाय विक्कास में आनेame लोग का बता ही important नाम है एक Lamarvaad Divine MarkBER के बारे में भी हम लोग देखेंगे अखिरे काल उन्होंने थोरी क्या देखे और ये box वे मुप देखेंगे दोनों के बारे मुझ जयविकास के बारे में देखेंगे पिर अनुवानसी की वारे में देखेंगे अनुवानसी कैसे पीता का गुल फुत्र में आ जाता है, कैसे पीता का गुल फुत्र में आ जाता है, गुल सुत्र क्या होते हैं, और जो पुत्र जन्मती है, वो किस कारण से जन्मती है, मा के कारणा या पिता के कारणा, किस के गु पुरी चीज़ों के बारे में देखेंगे और एक छोटा सा प्रयोग देखेंगे जिसमें कि मेंडल का प्रयोग है इस चीज़ों के बारे में हम लोग देखेंगे आगे क्या आता है हम लोग फिर पास में उनस्पति भी ज्यान बाटनिकल साइंस इसमें हम लोग देखेंगे क की जो होता है वनस्पति विज्ञान वनस्पति विज्ण वी ज्न हम लोग पूरी चीजियों के बारे मों देखलेंगे निला। आखिर कर वनस्पति विग्यान में इसका उत्तु होती है कि इसकिस...... तयुक्त रहुत्त भोजन के पहुशता है और पत्तियों से कैसे जल सर्जितों होता है यह सकता है क्योंकि एक बड़ा सा चेप्टर नहीं है लगत एक बड़ा सा विडियो के बारे में जैसे ध्वनी प्रदूसर वाइप प्रदूसर इन सब चीजों के बारे में हम लोग देखेंगे प्राणी जगत का वर्गेड यानि जंतुओं को कितने भागों में बाटा गया है इन सब चीज़ों को हम लोग देख लेंगे, जैसे कि एनिलीडा और आगया आर्थो पोडा, संग पोरी फेरा, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग जन्तु जगत के वरगी करण में देख लेंगे, मानों के किस जन्तु जगत में रखा गया है, इन सब चीज़ों के बारे म सिल में पिर आता है हम्हारे पास में जंतों उतक ऊथक के बारे में जंतों के वा देखेंगे कि पेसी विल्टब हो गया और कौन तमाम प्रकार की स्व्व थे और एपिठेलियल उतक हो गया तो इस चीज़ ऌप समय नदम मैं सराट रहता थें हैं कितने प्रकार करतो होते हैं जैसे कि डाबलूस बीसी प्लाजमा इन सब चीजों के बारे मुम्लोग पूरा डिटेंड में देख लेंगे और डाइग्राम बनाते हैं देखेंगे कि इसमें क्या क्या आता है कैसे वर्फ करता है इसके अधिक्ता से कौन से रोग हो जाती है अर्बिसी का जन्म कहां से होता है मिर्तिव कहां से होती है पूरी की पूरी चीजी हम लोग डिसकस करेंगे फिर आते हैं मानो सरी के तंद्र मानो सरी के तंद्र थोगा सा लंबा टापिक बनता है इसके बारे में देखेंगे मानो सरी के तंद्र में कैस क्या क्या जाता है जैसे कि और कहां से इस करेटरी होते हुए चला जाता है पिर आते हैं आगे हमारे पास में परिसंच्रड तंत्र में बोला जाए तो समानता हुरुदय के बारे में अर्था जो बलड होता है ब्लट कैसे हमारे सरीर में जो हुरता है वो पंप करता है पुरी सरीर को और ब्लट पुरी सरीर में पुरी नसों तक पहुचता है और वहां से पुन आता है कारबन डाई अक्साइड की कैसे जाता है और कैसे आता है कैसे जो ता फेपड़े से निकलता है कारबन डाई अक्साइड और वहां से अक्सिजन को ग्रहन के लेता है इसी में हीमोगलूबिन के बारे में हम लोग भी डिस्कस कर लेंगे फिर आते हैं हम लोग उस सर्जन तंत्र, उस सर्जन तंत्र में जैसे कि हमारे सरी से क्या क्या निकलता है, कैसे कैसे उस सर्जित हो जाते हैं, जैसे कि किड़नी समानते हैं, हम लोग किड़नी के बारे में, ब्रेक के बारे में पढ़ेंगे, और डिक्टर में पढ़ेंगे, औ लिए कंकाल तंत्री का तंत्र में समंत्यम लोग ब्रेन को पढ़ेंगे, कैसे नर्वस सिच्टम हमारा वर्क करता है, कैसे हमारे स्रीक की सुचनाओं को मस्तिक से पहुचाता है, जो भी गतिवितिया करनी होती, वहां तक सुचना है पहुच जाती है, और तुरंट कार्य होने लगता है आगे आएगा डिस कालतंत्र में क्या आएगा कि हमारे सठी में कितनी हडियां कहांपर हैं कौन सबी क्या काम है जैसे कितनी हडियां के यहां पर इस हडि को क्या नाम है यहां पर हड़ी हैं तमाम प्रकाय की चीजी देखेंगे सबसे लंबी हड़ी कौन है सबसे छोटी हड़ी कौन है कान की तीन हड़ी हाES इस सब चीजी के बारे में लोगे पूरी के पूरी सिजी को देख लेंगे न fiquei लिए क्विन निथा चाहां यहाँ पड़ा जाता जब जब की सोसंस तंत्र में हम लोग 105 कैसे ले यहाँ पर 100 देखेंगे फिर आती हैं अगली हैटिंग यह तंत्र में था एक दो तंत्र और चुटे हुए जैसे कि लस्का तंत्र और तुमां प्रगाइट कुछ एक दो हो सकता है चुटे होंगे चुटे होंगे तो आप कमेंट बाग्ट से बता देजेगा उसको भी मैं पढ़ाने का प्रयास करूंगा फिर आते ह सही कार्भो हग्ड्रेट कितना चाहिए कौन से कार्भो हग्ड़रेट चाहिए ध्यार प्रोटेइन के बारे में अधर्ण करेंगे वसा ते और अपना पर जल बिटामिन में जल को भी म淋ट्यार पूरे उभी सकता हैं और beauty and the सज़ों को देखेंगे और vitamine के श्रोध भी देखेंगे दरीटामिन की कमी से होने वाले रोग पूब्य हम लोह यहाँ पर अध्यन करेंगे और इसका राशारी नान देखने का प्रयास करेंगे फिर नुख करेंगे फिर खनीच लावड के बारे में हम लोग अध्यान करेंगे खनिच पदार्थ के बारे में भी में हम लोग डिटिल में देखिए थो आता आगली हमारे पोशण आता हैं पोशण फोश pozir पदार्थ यहां पर हो गैथा ऊंइद चीज हो ओई है थीम्हारत अलग है बस और मान रोग हम यहां पर करेंगे फिर आता है कि आगे हमारी पास में कौन-कौन से बैगती कौन-कौन से अविस्कार कियें और उनकी क्या महत्तोफूर बाते हैं इन सब चेजों के बारे में हम देखेंगे इस प्रकार से हम लोग जी विज्ञान की साखा को एक तरस्वी स्टार्ट करेंगे देखते हैं और धिरे धिरे करके थोड़ा सा वत लग सकता है और धिरे करके चांप्लेट कर लेंगे पर सलेबस भीक करें और सलिबस देख चुके होंगे और अब अगली वीडियो में मैं थोड़ा से पछूजा है पुना धीरी-धीरी करके वीडियो आपको प्रवाइड करता चला जाऊंगा आप लोग इतनान से देखते चलिएगा और लाइक भी करते चलिएगा और नए दोस्तों के साथ इच्छा करेगा तो सेर करते चलिएगा साथ बस मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब सबसाथ जाए